हाई फ्रेंड्स जैहिन और वाम वेलकम तो अल फ्यू वेलकम टू स्टेक गुरुजी इस वीडियो में उरुमला इंटरनेशनल प्राइबेट लेम्टेट डाटा इंटरी ऑपरेटर की जो विगपती आई है 2399 पोस्ट यानि कि लगबग 2400 पोस्ट पर जो विगपती है उसी से रिलेटेट इनका कॉंटरक्ट पेपर दिखाएंगे कि ये कॉंटरक्ट कैसे कराते हैं डाटा इंटरी ऑपरेटर की जो आउट्सोर्सिंग होती है इसमें इनका कॉंटरक्ट कैसे होता है आपको कैसे कॉंटरक्ट पेपर बनेगा तो सबसे पहले आ जाते हैं भारती गैर नियाले यानि कि इंडियन नॉन जुडिशियल यहाँ पे इनका कॉंटरक्ट पेपर आप यहाँ पे मेंशन भी हो सकता है देख सकते हैं Urmula International Services Private Limited Contact Agreement ठीक है मैं आपको contact agreement दिखा रहा हूँ कि कैसे आपके selection होने कि बाद आपका contact agreement क्या रहे down This agreement is made and entered into 28 Day of March 2021 एंग ठीक है इस तरीके का कुछ contract agreement आपका बनेगा State Health Society बिहार पतना और आपकी जो वेकंशी कंप्लिट होगी State Health इसी में होगी SHSB में औरमिला इंट्रेशनल सर्विसिज प्राइबेट टेट, यहाँ पे इनका एजेंसी और पूरा एड्रेस है, सर्विस प्रोवाइडर और सेलेक्षन पर लिया। यानि कि ये आपका बॉंड और ये WhatsApp नमबर पे संपर्क कर सकते हैं 854287800 यहाँ पे आपको study material मिल जाएगा औरमला इंटरेशनल का ध्यान दिजेगा फिर से मैं repeat कर रहा हूँ 854287800 यह WhatsApp नमबर है WhatsApp पे आप text कर सकते हैं यहाँ पे आपको औरमला इंटरेशनल का study material मिल जाएगा पागी थोड़ा सा मैं औरमला इंटरेशनल के बारे में डिसकस कर लेता हूँ औरमला इंटरेशनल में जो आपका syllabus और pattern है एक्जाम का data integrator का मिल ली आपका basic fundamental advanced fundamental और fundamental में भी थोड़ा डीटेल में चल जाते हैं generation of computer, history of computer internet email से question पूचे जाएंगे input, output, hardware, software, mail, merger उसके बाद आपकी जो question बनेंगे abbreviation से बनेंगे, shortcut key से बनेंगे MS Office 2016 जिसमें की चार software आते हैं MS Word 2016, MS Power One 2016 MS Excel 2016 MS SS 2016 इन चारों software से question पूचे जाएंगे और मिला international data entry operator में तो description box में link है वहाँ से आप हमारा study material भी ले सकते हैं या फिर आप हमारे WhatsApp नमबर पे content करके इसकी जानकारी ले सकते हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद